हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो फ्रेंड्स, आज की इस मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं और आज की ये मॉर्निंग न्यूज़ आप लोगों को बिल्कुल खुश कर देगी। जी हाँ साथियों, जो भी साथी आयु सीमा में बदलाव चाहते थे उनके लिए एक अच्छी खबर आई है। हालांकि सभी की आयु सीमा में बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन अब यह है कि आयु सीमा में भी बदलाव हो सकता है। और अशोक अग्रवाल सर, उनका मैं दिल से धन्यवाद करता हूं। प्रदीप सर हैं और थोड़ा बहुत हमने भी प्रयास किया है। तो ये चीजें मतलब आप जानते होंगे जो स्पेशल हैं, विशेष शिक्षक हैं, उनको आयु सीमा में बदलाव किया गया उनके लिए और जो उनकी आयु सीमा है उसमें 10 वर्ष की छूट दी गई है उन्हें, मतलब 10 वर्ष ज़्यादा तक वो अपनी वैकेंसी देख सकते हैं, जॉब पा सकते हैं। तो क्या है पूरा मामला वो अभी हम देखते हैं, अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ये आज ही का न्यूज़पेपर है, पुरुषों को भी उम्र सीमा में छूट और 10 साल की इसमें छूट मांगने की बात की कही, कही गई थी और मतलब याचिका दायर की गई थी ये। तो अभी मैं बता देता हूं किसने ये याचिका दायर की थी और किसने केस लड़ा था। ये सैयद मेहंदी नाम के एक कैंडिडेट था और 2013 में जो स्पेशल वाली वैकेंसीज आई थी तो एज मतलब उनकी परफेक्ट नहीं थी और इस वजह से उन्हें जॉब नहीं मिल पाई थी, एज ज़्यादा हो गई थी। लेकिन इसके बाद उन्होंने कोर्ट का सहारा लिया और कोर्ट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट अशोक अग्रवाल सर का सहारा लिया और अशोक अग्रवाल सर ने उनको न्याय दिलवाया और आज उनके साथ में सिर्फ उन्हीं को नहीं, उनके साथ में जितने भी युवा हैं सभी को 10 साल की उम्र में छूट मिली है और ये एक बहुत बड़ी जीत है। और इसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूं ये चीज, जैसा आप जानते हैं कि हमने एक लेटर भी वहां पे सेंड करवाया था, तो उसके बाद ये चीजें मतलब थोड़ी माइंड में भी आई और इसके बाद जो LG साहब हैं उन्होंने इसको कल पास कर दिया है कि हाँ आयु सीमा में मतलब छूट मिलनी चाहिए। और उन्होंने मतलब जो LG साहब हैं उन्होंने संविधान के अनुच्छेद 14 के तहत समानता के अधिकार का हवाला देते हुए पुरुषों को भी मतलब अधिकतम उम्र सीमा में छूट को मंजूरी दी है। तो अभी एक अच्छी खबर यह भी है कि 2000 पद अभी भी स्पेशल वाले खाली हैं, तो इन पे भी वैकेंसीज आने वाली हैं। ये तो आपको पता होगा, कोर्ट की तरफ से ये पास है। लेकिन अब क्या है कि इसके लिए भी हमने जो प्रयास किया है और अब यह है कि जल्द से जल्द आपको एक अच्छी खबर देखने को मिल सकती है।
तो साथियों, हमें बड़ी खुशी है कि आप लोगों के लिए हमने थोड़ा बहुत जो भी प्रयास किया, हालांकि ये मैटर बहुत टाइम से कोर्ट में था, लेकिन हमारा जो लेटर वहां पे गया, LG साहब के पास गया, अशोक अग्रवाल सर ने जो प्रयास किया और प्रदीप सर ने जो प्रयास किया, तो उसके लिए मैं उन सभी का दिल से आभार व्यक्त करता हूं कि बच्चों के भविष्य के लिए उन्होंने बहुत अच्छा कदम लिया। तो फ्रेंड्स, अब एक बात और भी साफ है कि जो अन्य साथी हैं, जैसे PRT हो गए, TGT हो गए, PGT हो गए, या कोई अन्य जो पोस्ट है, उनमें भी उम्र सीमा में बदलाव हो सकता है। अब देखते हैं कि आप लोग कितना सहयोग करते हैं और हम आप लोगों के साथ हैं। और यही आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर थी, मुझे लगा कि आप लोगों को सबसे पहले मैं ये बताऊं। तो फ्रेंड्स, अपने जो भी फ्रेंड्स हैं उन सभी के साथ ये शेयर करें, क्योंकि आने वाले समय में हम लोग क्या चाहते हैं कि अगर कोई बदलाव नहीं होता है तो हम LG साहब के पास मीटिंग रखें, अशोक अग्रवाल सर के पास मीटिंग रखें, तो ये चीज़ें हम करेंगे। और इसके बाद बताना चाहता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एक चैनल का लिंक है, वो भी आप सब्सक्राइब कर दें। अनअकैडमी का लिंक है, आप अनअकैडमी पे भी फॉलो करें। और इसके बाद जो अनअकैडमी पर टीच करना चाहता है, 30,000 प्लस वहां पे सैलरी मिलेगी आपको, तो आप अनअकैडमी पर भी पढ़ा सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर है। तो friends, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।